आज से करीब साढ़े चार साल पूर्व 28 फरवरी 2016 को देश के प्रमुख उद्योगपति एवं टाटा समूह के चेयरमैन रतन टाटा ने super speciality Nayati Medicity hospital Mathura का उद्घाटन करते हुए ब्रजवासियों को सपना दिखाया था कि आर्थिक शारीरिक रूप से राहत देने के लिए विश्व स्तरीय स्वास्थ्य चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने के लिए समाज सेवा के रूप में hospital की स्थापना की गई है। लेकिन फाइव स्टार होटल की तर्ज पर बनाए गए इस hospital की सुख सुविधाओं से जनता संतुष्ट दिखी, लेकिन इसकी चिकित्सा सेवाओं और इलाज के खर्चे से आम जनता कभी संतुष्ट नजर नहीं आई। कभी इलाज में लापरवाही के चलते मरीज की मौत के आरोप लगे तो कभी आर्थिक तौर पर शोषण के आरोप भी समय समय पर लगते रहे हैं। लेकिन अब hospital के कर्मचारियों ने ही प्रबंधन के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए उत्पीड़न का आरोप लगाते हुए धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया है। hospital के रेडियोलॉजिस्ट, टेक्नोलॉजिस्ट एवं मेडिकल टाइपिस्ट के पद पर तैनात कर्मचारियों के द्वारा छह माह से वेतन न मिलने एवं नौकरी से निकाले जाने को लेकर पहले तो hospital प्रांगण में संचालकों के खिलाफ नारेबाजी करते हुए धरना प्रदर्शन किया। इसके बाद दोषियों के खिलाफ कार्रवाई को लेकर जिलाधिकारी कार्यालय पर ज्ञापन भी दिया। अब देखना होगा कि जनता की कसौटी पर बेगाना साबित हो चुका hospital अब कर्मचारियों के लिए भी नकारा साबित हो रहा है। इस संबंध में नयति मेडिसिटी के मेडिकल सुप्रिंटेंडेंट डॉक्टर चंदन कुमार का कहना है कि आंदोलित कर्मचारियों से बातचीत की जा रही है। स्वास्थ्य सेवाओं के बाधित न होने देने के हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं।
शर्मा है।
जी क्या ज्ञापन दिया है आपने किसको?
ज्ञापन हमने ये दिया है सर कि हम एक तो हमें अभी hospital से निकाल दिया है और जो हमारा डिपार्टमेंट है उस डिपार्टमेंट में हमें हमारे जितने भी कैंडिडेट हैं रेडियोलॉजी स्टाफ उसको घुसने नहीं दिया जा रहा है। और हमने डीएम साहब को एक विज्ञापन दिया है जिसमें हमने मांग की है कि जितना जल्दी हमारी सैलरी जो है पाँच छः महीने की जो ड्यू है और जो भी टर्म एंड कंडीशन थी जो स्टार्टिंग में जो हमारे ऑफर लेटर पर लिखी हुई थी कि जब अब अगर हम छोड़ के जाएंगे तो हम एक महीने की सैलरी आपको देंगे या फिर एक महीने का नोटिस देंगे। अगर हम नोटिस नहीं दे पाते हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स का रिजाइन दे दो, एक महीने की सैलरी हम hospital को देंगे। तो अगर हमारे साथ अगर ऐसा किया जा रहा है कि ट्वेंटी फोर आवर्स का रिजाइन मांग रहे हैं तो हमसे भी, हमें भी उम्मीद ये है कि हमें भी जो टर्मिनेशन लॉ है उसके अकॉर्डिंग तीन महीने की तनख्वाह हमें देने का कृपा की जाए और हमें जल्द से जल्द हमारी तनख्वाह मिले।